अड़हुल फूल का Sanatan Dharma में एक अलग ही महत्व माना जाता है। मां दुर्गा को अड़हुल फूल अत्यधिक प्यारा होता है और इन्हें यह फूल अर्पित भी किया जाता है। लेकिन आपको बता दें कि इसके कई औषधीय गुण भी उपलब्ध हैं। इसको लेकर जब आयुर्वेदाचार्य गणेश शर्मा से बात की गई तो उसने बताया कि हमारे आसपास लगभग जितने भी पौधे हैं उसका कुछ जरूर उपयोग है, लेकिन हम लोगों को इसके बारे में पता नहीं है। लेकिन आपको बता दें कि अड़हुल का फूल कई प्रकार के रोग को खत्म करने में मददगार साबित होता है। उन्होंने बताया कि अड़हुल का फूल सबसे अधिक कान के दर्द में मददगार साबित होता है। जब कभी आपके कान में दर्द हो तो इसके रस को आप कान में डालते हैं तो उससे काफी राहत मिलती है। इसके साथ ही अगर आप सुबह खाली पेट अड़हुल के फूल का सेवन भी कर सकते हैं तो यह आपके लिए अत्यधिक फायदेमंद होगा। यह आपके शरीर में कई तरह की बीमारी से निजात दिलाता है। लेकिन इस खबर में दी गई औषधियाँ और हेल्थ बेनिफिट रेसिपी की सलाह हमारे एक्सपर्ट से की गई चर्चा के आधार पर है। यह सामान्य जानकारी है, ना कि व्यक्तिगत सलाह। हर व्यक्ति की आवश्यकताएं अलग है, इसलिए डॉक्टर से परामर्श के बाद ही कोई चीज उपयोग करें। local18 की टीम किसी भी उपयोग से होने वाले नुकसान के लिए जिम्मेदार नहीं होगी। इसको उपयोग करने से पहले आप डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आपको इस चीज से एलर्जी है तो आप इस चीज का सेवन करने से जरूर बचें। अड़हुल का फूल लगभग सबके घरों में देखने को मिलता है।
जी।
डेली जीवन में क्या उपयोग है लोगों के लिए,
देखिए, डेली जीवन में इसका उपयोग तो जिसको धात संबंधित बीमारी है उसमें वो फ़ायदेमंद है। कान की बीमारी है उसमें भी वो फ़ायदेमंद पहुंचाती है उसका रस।
किस तरीके से लोग उसका उपयोग कर सकते हैं,
धात अड़हुल का फूल को तो सेवन किया जाता है खा करके, और इसकी पत्ती को थोड़ा सा पीस करके कान में डाला जाता है, जिससे उसके कान में दर्द में कमी आती है।
अच्छा, कितने दिनों तक लोग प्रयोग कर सकते हैं?
कोई भी आयुर्वेदिक दवा तीन महीने, हाँ, तीन महीने के बाद उसको बंद करना होता है।
तीन महीने तक कंटिन्यू करना है, तीन,
अगर हाँ, अगर और समस्या है तो कुछ दिन के बाद उसको बंद करने के बाद भी उसको पुनः चालू करना होता है, लेकिन तीन महीने के बाद उसको बंद किया जाता है।
लेकिन कंटिन्यू एक तीन माह तक उसका।
जी हाँ, जी हाँ।
और, और इससे किस तरीके की बीमारी को खत्म किया जा सकता है?
देखिए, जितने भी प्राकृतिक चीज़ है, जितने भी पौधा है, उसका हर चीज़ का गुण दोष अलग अलग है। अब।